मेरे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ एक नई वीडियो के साथ। मित्रों, ctet परीक्षा 2019 की तैयारी के लिए मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ गणित शिक्षण व शिक्षा शास्त्र के अति महत्वपूर्ण सवालों का संग्रह। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी। किंतु आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगा, यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें तथा बराबर में दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, जिससे मेरी वीडियो अपलोड होते ही तुरंत आपको सूचना मिल जाया करे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मित्रों, पहला सवाल देखते हैं। पहला सवाल है, गणित विषय का महत्व अत्यधिक इसलिए है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं मित्रों। पहला है सभी विषयों में अग्रणी, बौद्धिक विकास में सहायक, जीविकोपार्जन में सहायक और चौथा ये सभी। तो इसका जो सही उत्तर है मित्रों वो चौथा नंबर का ऑप्शन ठीक है, ये सभी। अगला प्रश्न मित्रों, किसने कहा है कि लोहा, वाष्प और विद्युत के उन दिनों में जहां कहीं भी हम मुड़ते हैं हम पाते हैं कि गणित ही अग्रणी है। चार ऑप्शन यहाँ पर हैं, नेपोलियन, अरस्तु, आर्यभट्ट और चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर है मित्रों ये पहला ऑप्शन सही है, नेपोलियन ने ये कथन कहा था। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर। प्रश्न नंबर तीन है मित्रों, गणित की प्रकृति है कि। चार ऑप्शन है यहाँ पर। पहला अलंकारिक है, दूसरा यह तार्किक है, तीसरा यह सामान्य लोगों के लिए नहीं है और चौथा यह कठिन है। तो इसका जो उत्तर है मित्रों वो सेकंड वाला ऑप्शन सही है, यह तार्किक है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर चार, ई जे सिम्पसन ने क्रियात्मक पक्ष के निम्नलिखित स्तर बताए हैं। चार ऑप्शन है यहाँ पर भी, प्रत्यक्षीकरण, व्यवस्था, निर्देशात्मक अनुक्रिया और चौथा ये सभी। तो मित्रों बताना चाहूंगा सही उत्तर है चौथा, ये सभी ऑप्शन सही हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर पांच, विश्लेषण विधि की प्रक्रिया है। चार ऑप्शन है फिर से, पहला अज्ञात से ज्ञात की ओर, दूसरा ज्ञात से अज्ञात की ओर, तीसरा पहला और दूसरा दोनों और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है मित्रों वह है विकल्प फर्स्ट, अज्ञात से ज्ञात की ओर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छह, संश्लेषणात्मक विधि का के शिक्षण पद हैं। पहला है समस्या का प्रस्तुतिकरण, दूसरा है समस्या का ज्ञान, तीसरा है ऑप्शन समस्या का हल और चौथा ये सभी। तो इस प्रश्न का सही विकल्प जो है वो चौथा है, ये सभी। ठीक है, तो इस प्रश्न को बहुत अच्छे से देखेंगे मित्रों, कई बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न है मित्रों सातवां, आगमन विधि का सूत्र है। मित्रों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। सातवां प्रश्न है आगमन विधि का सूत्र है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, विशिष्ट से सामान्य, उदाहरण से नियम, और तीसरा है स्थूल से सूक्ष्म, और चौथा है ये सभी। तो प्रश्न नंबर सात का सही विकल्प है मित्रों विकल्प फोर, ये सभी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला भी, क्वेश्चन नंबर आठ, निगमन विधि का सूत्र है। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके पास, सामान्य से विशिष्ट, नियम से उदाहरण, सूक्ष्म से स्थूल और ये सभी। तो यहाँ पर भी आपका जो फोर ऑप्शन है वो सही है, ये सभी। प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं मित्रों। जिस शिक्षण विधि से छात्रों में रटने की प्रवृत्ति का विकास होता है वह है। चार ऑप्शन है, आगमन विधि, निगमन विधि, विश्लेषण विधि और संश्लेषण विधि। तो इसका जो सही उत्तर है मित्रों वह है विकल्प सेकंड, जो है निगमन विधि। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर दस, छात्रों के शारीरिक, मानसिक एवं संवेगात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए शिक्षक को सर्वोत्तम शिक्षण करने की आवश्यकता है। चार ऑप्शन यहाँ पर भी दिए गए हैं आपको। पहला है प्राथमिक स्तर पर, दूसरा है माध्यमिक स्तर पर, तीसरा है उच्च स्तर पर और चौथा है सभी स्तरों पर। तो मित्रों इसका सही विकल्प है विकल्प नंबर फर्स्ट, प्राथमिक स्तर पर। है प्रश्न नंबर ग्यारह, प्राय शिक्षाविद इस तथ्य से सहमत हैं कि विवादास्पद पहलुओं के संदर्भ में चार ऑप्शन है। पहला है मुक्त चिंतन को प्राथमिकता प्रदान की जानी चाहिए। दूसरा है पर्याप्त सावधान रहना चाहिए। थर्ड, उक्त पहलू के महत्वपूर्ण अंगों पर पर्याप्त बल देना चाहिए। और चौथा है स्वयं विवाद में नहीं उलझना चाहिए। तो इसका जो सही विकल्प है मित्रों वो पहला विकल्प सही है, मुक्त चिंतन को प्राथमिकता प्रदान की जानी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर बारह। इंपॉर्टेंट प्रश्न है मित्रों। शिक्षण द्वारा उत्तम अधिगम प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। पहला विकल्प है शिक्षण उद्देश्यों को पूर्व में निर्धारण की तथा उनके परिभाषीकरण की। दूसरा है शिक्षण के उपरांत रटने की तथा स्मृति में उसे सुरक्षित रखने की। तीसरा है पुरस्कार एवं निंदा की। और चौथा है शिक्षक के संवर्धित प्रयासों की। तो इसका जो सही विकल्प है वो मित्रों, वो पहला विकल्प सही है, शिक्षण उद्देश्यों को पूर्व में निर्धारण की तथा उनके परिभाषीकरण की। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, उत्तम शिक्षण अभ्यास में निम्नलिखित में से कौन से तत्व की न्यूनतम आवश्यकता होती है? तो चार विकल्प हैं, पुरस्कार की, छात्रों के पूर्व ज्ञान की, थर्ड है शिक्षण के लक्ष्य की और चौथा विकल्प है शिक्षण अधिगम के अनुभवों की। तो इसका जो सही उत्तर है वो मित्रों पहला विकल्प है पुरस्कार की। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नए प्रश्न की ओर। पता है मित्रों, यदि आपकी कक्षा में छात्रों की शैक्षिक उपलब्धि उत्तम है तो शिक्षक का दायित्व है कि चार ऑप्शन है, छात्रों को स्वयं निर्देशन के लिए मुक्त छोड़ दें, छात्रों को केवल पुस्तक के ज्ञान ही तो नहीं है इस तथ्य की जानकारी हासिल करें, छात्रों को आगामी उन्नति के लिए प्रेरित करें और चौथा है छात्रों से बेफिक्र रहें और स्वयं आराम करें। तो मित्रों, यदि आपकी कक्षा में शैक्षिक उपलब्धि उत्तम है, यानी सभी बच्चे अच्छा पढ़ रहे हैं, तो आपका क्या दायित्व होगा? तो इसका जो सही विकल्प है मित्रों वो विकल्प है नंबर एक, छात्रों को स्वयं निर्देशन के लिए मुक्त छोड़ दें। ये इसका सही उत्तर है। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। प्रश्न नंबर पंद्रह है मित्रों, प्राथमिक कक्षाओं में निम्नलिखित को छोड़कर अन्य सभी प्रविधियों का प्रयोग किया जा सकता है। चार विकल्प हैं, दीर्घ उत्तर संबंधी परीक्षाएं, मौखिक परीक्षा एवं कविता पाठ, क्रियाकलाप संबंधी परीक्षाएं और नैदानिक परीक्षाएं। तो चारों विकल्प हैं, इनमें से हम किस विधि का प्रविधि का प्रयोग कर सकते हैं प्राथमिक कक्षाओं में जिनको छोड़कर? तो हम पहली जो इसमें विकल्प है दीर्घ उत्तर संबंधी प्रश्न जो परीक्षाएं होती हैं वो प्राथमिक कक्षाओं में अधिक उपयोगी नहीं होती, तो इनको छोड़कर हम सभी का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर सोलह है मित्रों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम का मुख्य लक्ष्य है।
ड्रॉप आउट को पुनः पढ़ाना, मुक्त विद्यालय की व्यवस्था करना, लड़कियों के लिए शिक्षा व्यवस्था करना और शिक्षा को जारी बनाए रखना। तो जो इसका सही विकल्प है मित्रों, वो पहला विकल्प सही है, ड्रॉप आउट को पुनः पढ़ाना। प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, विद्यालय में प्रातः असेंबली का उद्देश्य क्या है? तो चार विकल्प हैं यहाँ पर आपके लिए। बालकों को अच्छी आदतें सिखाना, बालकों को इस प्रार्थना सिखाना, बालकों को सामूहिक सूचनाएँ देना और चौथा है नियमितता एवं अनुशासन की शिक्षा देना। तो यहाँ पर इसका सही विकल्प है विकल्प नंबर चार, नियमितता एवं अनुशासन की शिक्षा देना। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी सहायक सामग्री है जिसे पाठ्य पुस्तक के संदर्भ में बिना अतिरिक्त परिश्रम के सफलतापूर्वक प्रयोग किया जा सकता है? तो चार विकल्प हैं आपके पास यहाँ पर। स्लाइड प्रोजेक्ट जो कक्षा में स्थायी रूप से लगा हो, पाठ्य पुस्तक में दी गई एक्सरसाइज तथा क्रियात्मक पहलू, थर्ड है पुस्तकालय के संदर्भ ग्रंथ और चौथा बुलेटिन बोर्ड पर स्थित सूचनाएँ। तो मित्रों इसका सही विकल्प है विकल्प नंबर दो, पाठ्य पुस्तक में दी गई एक्सरसाइज तथा क्रियात्मक पहलू। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस। योजनाबद्ध पाठों की प्रमुख विशेषता यह होती है कि चार विकल्प हैं यहाँ पर आपके लिए। पहला विकल्प है मित्रों, सीखने के प्रतिदर्श होते हैं तथा पूर्वयोजित होते हैं। सेकंड ऑप्शन है, छात्रों को सीखने के लिए पूर्व नियोजित सामग्री प्रदान की जाती है। तीसरा विकल्प है, छात्र जब तक प्रत्येक उत्तेजक के प्रति सही प्रतिक्रिया नहीं करता वह कभी नहीं सीख पाता। और चौथा विकल्प है, छात्र उपर्युक्त सभी योजनाबद्ध पाठों का स्वतः अध्ययन करता है। तो इसका जो सही विकल्प है मित्रों वो विकल्प है नंबर चार, छात्र उपयुक्त सभी योजनाबद्ध पाठों का स्वतः अध्ययन करता है। चलिए आगे चलते हैं नए प्रश्न की ओर। तो मित्रों आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, योजनाबद्धकरण का क्या तात्पर्य है? चार विकल्प हैं यहाँ पर। संपूर्ण शिक्षण सामग्री को एक पुस्तक आकार प्रदान करना तथा मशीन द्वारा प्रयोग करने के लिए संयोजित करना। दूसरा है कक्षा में शिक्षक के द्वारा योजनाबद्ध ढंग से शिक्षण करना। तीसरा है स्वयं सभी योजनाएँ नियोजित करना और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है मित्रों पॉइंट नंबर एक, संपूर्ण शिक्षण सामग्री को एक पुस्तक आकार प्रदान करना तथा मशीन द्वारा प्रयोग करने के लिए संयोजित करना। तो मित्रों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आपसे निवेदन है सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलता हूं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक।
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.